अगर आपने H D F C bank के क्रेडिट कार्ड को अप्लाई किया है जो कि पेटीएम की तरफ से दिया जा रहा है, Paytm H D F C credit card जो कि पेटीएम ने H D F C bank के साथ में टाइप करके ये कार्ड लॉन्च किया। अगर आपने ये कार्ड अप्लाई किया है और अप्लाई करने के बाद में आपका कार्ड अभी अंडर प्रोसेस में है और आपको उसका स्टेटस पता नहीं चल पा रहा है, तो आप अपने स्टेटस को कैसे चेक करेंगे, तो वो सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। अगर आपके पेटीएम ऐप के अंदर अभी आपका ये शो कर रहा है कि अप्रूव अंडर प्रोसेस थ्री से फाइव डे, तो वहाँ से आपका ऐसा ही शो करेगा। उसके लिए आपको एक अलग से प्रोसेस है वो फॉलो करना होगा, तभी आप अपने कार्ड के स्टेटस को चेक कर पाएंगे कि आपका कार्ड एक्सेप्ट हुआ है या बैंक ने उसे डिक्लाइन कर दिया गया है या आपने बैंक ने आपका कार्ड रिजेक्ट कर दिया। तो वो प्रोसेस मैं आज की इस वीडियो में लाइव दिखाने वाला हूँ। हे हाइस, मैं हूँ हरीश और आज की इस वीडियो में मैं आपको ये सब कुछ लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आप पेटीएम ऐप को ओपन करेंगे। पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाएगा क्रेडिट कार्ड का। आप यहाँ से क्रेडिट कार्ड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ से अपना स्टेटस यहाँ से देख सकते हैं कि आपने जो पेटीएम कार्ड अपना अप्लाई किया था वो किस डेट को अप्लाई किया था। एप्लीकेशन आईडी चेक कर सकते हैं। वेरिफिकेशन प्रोसेस ये आपका दिखाएगा, जैसा कि यहाँ से देखते हैं पाँच जुलाई को ये कार्ड अप्लाई किया गया था और आज जो कि सत्ताईस जुलाई से हो गई है। तो अभी तक यहाँ पर हमें कोई स्टेटस पता नहीं चल रहा है पेटीएम ऐप के अंदर, जबकि यहाँ से दिखाया गया है कि वेरिफिकेशन इन प्रोसेस। तो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम वाली बात होती है वो ये होती है कि हमें अपने स्टेटस ये कैसे पता चलेगा कि हमारा कार्ड अप्रूव हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, ये जानना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, क्योंकि वेरिफिकेशन प्रोसेस इतने दिन से हो गया, जबकि वेरिफिकेशन का जो इनका प्रोसेस हुआ है यहाँ पर तीन से पाँच दिन का दिखाया गया है। तो हमें ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। अपने क्रेडिट कार्ड के स्टेटस को चेक करने के लिए आप सबसे पहले क्या काम करेंगे, आपका जो यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी, ये एप्लीकेशन आईडी आप यहाँ से कॉपी करेंगे। इसके बाद में आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। वहाँ से आपको सर्च बार में टाइप करना होगा H D F C bank status. इसके बाद में आप यहाँ पर track your credit card application status इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ से आप अपने क्रेडिट कार्ड के स्टेटस को आसानी से ट्रैक कर सकते हैं, उसको चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास में दो चीज़ आपकी होनी ज़रूरी है। जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, जो आपका Paytm H D F C credit card जब आपने अप्लाई किया था उसमें जो आपका मोबाइल नंबर आपने फिल किया, जिस मोबाइल नंबर से आपका पेटीएम अकाउंट है वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद में जो आपका सोलह डिजिट का जो एप्लीकेशन आईडी नंबर आपने जो कॉपी किया था वो कॉपी आप यहाँ पर पेस्ट करेंगे या उसको यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करने के बाद में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भी फिल करनी होगी और उसके बाद में लास्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको ये ये कैप्चा दिया हुआ, ये कैप्चा आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे।
आप यहाँ पर अपने कार्ड का स्टेटस देख सकते हैं। आपका कार्ड का जो स्टेटस है वो आपका डिक्लाइन हो चुका है। तो आप इस तरीके से अपने Paytm credit card के स्टेटस को चेक कर सकते हैं।